हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। Very good morning to all of you. आज के वीडियो में 18 OCTOBER 2024 के करंट अफेयर कवर करेंगे। करंट अफेयर की पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। टेलीग्राम में डेली के क्विज अपलोड किए जाते हैं। इन क्विज के क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट जरूर किया करिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं और आपको आने वाले एग्जाम्स में काफी मदद करेंगे। पहले कल के क्वेश्चन की बात करते हैं। कल मैंने आपसे हिस्ट्री का क्वेश्चन पूछा था और मेरा सवाल था कि जो लखनऊ पैक्ट हुआ था ये कांग्रेस और किसके बीच में हुआ था। तो इसका सही आंसर है ये कांग्रेस और ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के बीच में हुआ था। जो लखनऊ पैक्ट है ये सन 1916 में लखनऊ में आयोजित किया गया था। दरअसल इसका मेन उद्देश्य यह था कि कांग्रेस को स्ट्रेंथ मिले, क्योंकि कांग्रेस की स्थापना तो 1885 में हो गई थी, लेकिन 1906 में जब ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना मुसलमानों के वेलफेयर के लिए करी गई तो जो मुसलमान वर्ग था कांग्रेस का वो धीमे धीमे मुस्लिम लीग की तरफ रुख करने लगा। तो जो मुस्लिम्स का सपोर्ट था वो कांग्रेस की तरफ कम होने लगा। और साथ में अगले ही साल 1907 में सूरत स्प्लिट हुआ, जिसमें कि जितने भी युवा वर्ग कांग्रेस से जुड़े हुए थे वो सब कांग्रेस को छोड़कर चले गए, जिससे कि नरम दल और गरम दल दो अलग-अलग ग्रुप बने। तो कांग्रेस पूरे तरीके से कमजोर हो गई थी, इसलिए 1916 में लखनऊ में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में पैक्ट हुआ, जिसके अंतर्गत यह सहमति बनी कि मुस्लिम लीग के जितने भी इवेंट्स होंगे या आंदोलन होंगे या मुस्लिम्स की डिमांड्स के लिए जो भी उनकी समिट या मीटिंग्स होंगे उसमें कांग्रेस उन्हें सपोर्ट करेगी। और जब कांग्रेस इंडिपेंडेंस के लिए कहीं पर भी कोई मूवमेंट चलाएगी तो मुस्लिम लीग से जुड़े हुए मुसलमान सब कांग्रेस को सपोर्ट करेंगे। That is called Lucknow pact. सबसे पहले इसका सही आंसर देने वाले तीन स्टूडेंट हैं। पहले हैं सौम्य, जिन्होंने सही आंसर दिया है, दूसरे हैं नाजिद खान और तीसरे हैं देव द अनस्टॉपेबल। ये टॉप थ्री स्टूडेंट हैं जिन्होंने सबसे पहले सटीक आंसर दिया है। इसके अलावा बाकी और भी लोग हैं जिन्होंने सही आंसर दिए हैं। और अमेजॉन से आप मेरी इस किताब को ऑर्डर कर सकते हैं। इस किताब का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये किताब अवेलेबल है। एक और खास बात, RRB NTPC 2024 का जो स्पेशल कंप्लीट बैच है इसमें 45% का फ्लैट ऑफ चल रहा है, तो आप इसे अवेल कर सकते हैं, जिसमें 350 घंटे से ज्यादा की क्लासेस हैं और सीबीटी 1 और 2 दोनों का सिलेबस इसमें RRB NTPC का कवर है। इसमें आप देख सकते हो 114 घंटे की मेरी क्लास है, पूरा GS GK और जनरल साइंस इसमें अलग से दिया हुआ है 35 घंटे का, रीजनिंग की अलग से पूरा सिलेबस कवर है, 79 क्लासेस हैं और 122 क्लासेस में पूरा मैथ्स का आपका सिलेबस कवर है। इस बैच का डायरेक्ट लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये ऑफर केवल इसी बैच में है और दूसरे बैचेस में इस टाइम पर कोई भी ऑफर नहीं है।
अब शुरू करेंगे करंट अफेयर। हाल ही में भारत ने कौन से देश के साथ audio visual co production agreement pact पर साइन किया है? और दरअसल इसका मेन उद्देश्य होगा कि दोनों देश आपस में मिलकर फ़िल्म प्रोड्यूस करेंगे और ये जो फ़िल्में बनेंगी वो दोनों देशों की कल्चरलिटी को और दोनों देशों की एक तरीके से आप बोल सकते हो ट्रेडिशंस को शो करने की कोशिश करेंगे। तो भारत ने ये पैक्ट कोलंबिया के साथ साइन किया है। इसका देखिए सीधा साधा ये मतलब है कि कोलंबिया और भारत में दोनों में इस तरीके की मूवीज़ बनाई जाएँगी जो कि आने वाले समय में कोलंबिया के कल्चर को प्रमोट करेंगे और भारत के भी कल्चर को और ट्रेडिशन को प्रमोट करेंगे। ऐसा पैक्ट भारत ने पहली बार कोलंबिया से साइन नहीं किया है। इससे पहले भी हम बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं जिनके साथ ये पैक्ट साइन कर चुके हैं, जैसे कि न्यूजीलैंड के साथ हमारा पैक्ट है, ऑस्ट्रेलिया हो गया, ब्रिटेन के साथ भी ये पैक्ट है हमारा, ब्राज़ील हो गया, इटली हो गया, ये सारे वो देश हैं जिनके साथ हम ऑलरेडी इस तरीके का पैक्ट साइन कर चुके हैं। इस पैक्ट के अंतर्गत एक और सहमति बनी है कि कोलंबिया में आने वाले समय पर जो इस तरीके की कल्चर और ट्रेडिशंस को दिखाने वाली जो मूवीज़ बनेंगी उनकी शूटिंग भारत की कई लोकेशंस पर करी जा सकेगी। कोलंबिया की कैपिटल क्या है? इसको बोलते हैं बोगोटा। क्या बोलते हैं? बोगोटा। और कोलंबिया के इस टाइम पे राष्ट्रपति हैं गुस्तावो पेत्रो। क्या नाम है? Gustavo Petro. ब्राज़ील की कैपिटल है ब्राजीलिया, चिली की कैपिटल है सेंटियागो और मैक्सिको की कैपिटल है मैक्सिको सिटी। अगर आपको नहीं पता है कोलंबिया कहाँ पर है तो मैं आपको दिखाता हूँ। यह हमारा भारत है, सबसे पहले इस पर फोकस करिए। जब भारत से आप लेफ्ट में आते हैं या आप बोल सकते हो वेस्ट की तरफ जब आप आते हो तो ये ऊपर आपको मिडिल ईस्ट दिखाई देता है, फिर ये आपको अफ्रीका रीजन दिखाई देता है, और वेस्ट में जब आप आते हो तो ऊपर आपको उत्तरी अमेरिका और नीचे आपको दक्षिणी अमेरिका दिखाई देता है। दक्षिणी अमेरिका में पेरू और वेनेजुएला दोनों से सीमा रेखा लगती है एंड दैट इज कोलंबिया. ये है कोलंबिया की लोकेशन। दरअसल कोलंबिया, वेनेजुएला, ब्राजील और पेरू तीनों के साथ अपना बॉर्डर साझा करता है। साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो ये ब्राजील है क्षेत्रफल के आधार पर। और अगर पूछा जाए इसका सबसे छोटा देश कौन सा है तो ये जो आपको पॉइंट दिखाई दे रहा है ना, दैट इज फॉकलैंड आइलैंड. इसको क्या बोलते हैं? फॉकलैंड आइलैंड। ये सबसे छोटा देश है पूरे साउथ अमेरिका का। भारत सरकार ने फैसला लिया है कि मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो बुलेट ट्रेन्स बनाई जाएँगी ये कौन सी कंपनी बनाएगी? तो इसके लिए ऑब्वियस सी बात है, जो ये पूरा प्रोजेक्ट था ये प्रोजेक्ट दिया गया था इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो कि चेन्नई में स्थित है, जो कि सबसे ज्यादा भारतीय रेल्स के कोच बनाने का काम करती है। लेकिन इंटीग्रल कोच फैक्ट्री ने इस कॉन्ट्रैक्ट को आगे बढ़ाया है और इन्होंने फैसला लिया है कि ये जो बुलेट ट्रेन्स बनेंगी भारत में मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के अंतर्गत पूरे तरीके से इंडिजिनस लेवल पर बनेंगी। तो इसके लिए इन्होंने भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड को कॉन्ट्रैक्ट दिया है। तो अल्टीमेटली आठ सौ आठ सात करोड़ का जो ये कॉन्ट्रैक्ट है, इस कॉन्ट्रैक्ट की मदद से दो बुलेट ट्रेन पहले फ़ेज़ में बनाकर तैयार करी जाएँगी। और ये कौन बनाएगा? बीईएमएल और ये जो ट्रेनें बनकर तैयार होंगी, ये 2026 के अंत तक बनकर तैयार होंगी। इसमें अगर ऑन एन एवरेज बात करें तो बुलेट ट्रेन के एक एक कोच की कॉस्ट करीब 28 करोड़ आएगी। भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड इसकी स्थापना उन्नीस में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर और इसके चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर हैं शांतनु रॉय। कौन है? Shantanu Roy. Echo life insurance के नए सीईओ के रूप में किसने पदभार संभाला है? Echo life I am very sure आप इसका एडवर्टीजमेंट देखते होंगे। इसके नए सीईओ बनाए गए हैं संदीप गोयनका। और संदीप गोयनका को 20 साल से ज़्यादा का इंश्योरेंस सेक्टर में एक्सपीरियंस है। ये इससे पहले लाइफ इंश्योरेंस हो या जनरल हो या फिर हेल्थ इंश्योरेंस हो, हर एक सेक्टर में काम कर चुके हैं। और इन्होंने एक अच्छे खासे कार्यकाल तक टाटा एआईए लाइफ इंश्योरेंस में भी काम किया हुआ है। अपार्ट फ्रॉम दिस, अभी लेटेस्ट में जहाँ से इन्होंने ज्वाइन किया है, ये इससे पहले एक्साइड लाइफ इंश्योरेंस में चीफ फाइनेंस ऑफिसर के रूप में कार्यरत थे, लेकिन अब ये एको लाइफ में सीईओ के रूप में कार्यरत होंगे। एको जनरल इंश्योरेंस की स्थापना सन 2016 में करी गई थी। बिल्कुल नई कंपनी है ये। इसका हेडक्वार्टर है बैंगलोर और इसके सीईओ हैं वरुण दुआ। कौन है? वरुण दुआ। और ध्यान रखिएगा, तीन चार दिन पहले ही मैंने आपको बताया है, इंडसइंड बैंक के एक बार फिर से नए सीईओ कौन अपॉइंट किए गए हैं। तो अगले कार्यकाल के लिए भी सुमंत कठपालिया को सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया है। ये कौन है जिनको भारत सरकार के द्वारा पूरे देश भर में साइबर सेफ्टी को प्रमोट करने के लिए नेशनल एम्बेसडर डिक्लेयर किया गया है? तो गृह मंत्रालय के द्वारा फैसला लिया गया है। इनको आप लोग जानते ही होंगे। कुछ टाइम पहले एनिमल मूवी आई थी जो कि ब्लॉकबस्टर गई है, उसके बाद से पूरा भारत ही इनको जान चुका है। तो ये हैं रश्मिका मंदाना। रश्मिका मंदाना पूरे भारत भर में नेशनल एम्बेसडर बन के साइबर सेफ्टी को प्रमोट करने का काम करेंगी। आप लोगों को पता ही है, गर्ल्स के साथ साइबर सेफ्टी कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए, बॉयज़ के साथ क्या है, बॉयज़ के साथ तो पैसे का लेन देन को लेकर बहुत सारे ऐसे केसेस देखने को मिलते हैं, बट गर्ल्स के साथ पैसे के केसेस को भी लेकर और कई बार सेक्सुअल हैरेसमेंट इस तरीके के भी केसेस साइबर सिक्योरिटी से जुड़े हुए दिखाई देते हैं। तो अल्टीमेटली इसका मेन उद्देश्य ये होगा कि पूरे भारत भर के लोग जागरूक रहें। आज की डेट में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हम यूज़ तो कर रहे हैं, लेकिन ये कितना विनाशकारी हो सकता है इसके लिए भी ध्यान रखें। तो हमें उतना ही सचेत रहने की ज़रूरत है एआई को यूज़ करते टाइम। और कुछ टाइम पहले आलिया भट्ट जो है, ये लोरियाल की ब्रांड एम्बेसडर डिक्लेयर करी गई हैं।
अभी हाल ही में एक लिस्ट जारी करी गई है। इस लिस्ट से पता लगता है कि दुनिया का रिचेस्ट सिटी कौन सा है। मतलब अगर बात करें तो एक कौन सा शहर है जिसको दुनिया का सबसे अमीर शहर घोषित किया गया है। तो ये है यूएई की कैपिटल अबू धाबी। अबू धाबी इस टाइम पर दुनिया का सबसे अमीर शहर घोषित किया गया है। और आपको पता है इसकी एसेट कैपिटल इस टाइम पर कितनी है? यह है 1.7 ट्रिलियन डॉलर, जिसने न्यूयॉर्क वगैरह को भी पीछे छोड़ दिया है इस टाइम पे। और अगर इसके बात करें बात तो सेकंड नंबर पे नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो है, और ओस्लो के बाद जो नंबर आता है वो आता है बीजिंग का, बीजिंग के बाद सिंगापुर है और उसके बाद रियाद है, ठीक है, रियाद। तो ये टॉप फाइव सिटीज हैं पूरे दुनिया में इस टाइम पे जो कि सबसे ज़्यादा वेल्दी हैं। अबू धाबी केवल एसेट कैपिटल में ही नंबर वन पे नहीं है, साथ में ये ह्यूमन कैपिटल में भी नंबर वन पे है। ह्यूमन कैपिटल का मतलब ये कि अबू धाबी इस टाइम पर दुनिया का वो शहर है जहां पर अगर इंडिविजुअली देखा जाए तो सबसे ज्यादा कमाई करने वाले लोग भी रहते हैं। हाल ही में 2024 की इंटरनेशनल सिक्स जी सिंपोजियम का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया है? तो ये भारत के कम्युनिकेशन मिनिस्टर हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है इंटरनेशनल सिक्स जी सिंपोजियम। और इसका मेन उद्देश्य यह है कि भारत में जो सिक्स जी लॉन्च हो रहा है उसके लिए दुनिया भर से जो इन्वेस्टर्स हैं उनको यहाँ पर बुलाया गया है। और भारत भर के अंदर हमारे जितने भी टेली कम्युनिकेशन कंपनीज हैं मेन मेन, जैसे कि जियो हो गया और भारतीय एयरटेल हो गया, बीएसएनएल हो गया, इन सब ने भी यहाँ पर हिस्सा लिया है। तो अल्टीमेटली जी सिक्स को लेकर भारत सरकार के द्वारा क्या मानक रखे जाएंगे और किस किस चीज़ों का हमें ध्यान रखना है ताकि लोगों की प्राइवेसी कॉम्प्रोमाइज़ ना होने पाए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है लोग अगर आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं तो एक सबसे बड़ी चीज़ वहां पर भी क्या है, प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी। तो ये सारे भारत सरकार के मानक होते हैं जिनको इस तरीके के सिंपोजियम में सारी चीज़ें ब्रीफ करी जाती हैं कंपनीज को। और इसमें मानक इस तरीके के भी बनाए जाते हैं, अगर किसी का भी डेटा डिस्क्लोज होता है इन केस तो सीधे-सीधे कंपनीज के ऊपर बहुत महंगे महंगे फाइन लगाती है भारत सरकार इस केस में। ये कौन सी कंपनी है जिसने हाल ही में भारत पे के साथ एक पैक्ट साइन किया है और ये इनके साथ मिलकर होम लोन्स और लोन्स अगेंस्ट प्रॉपर्टी प्रोवाइड करने का काम करेंगे। तो भारत पे के साथ जो पैक्ट साइन किया है ये किया है आदित्य बिरला हाउसिंग फाइनेंस ने। कहने का मतलब यह है कि आप में से जो लोग भी अब भारत पे यूज करते हैं, भारत पे पेमेंट एग्रीगेटर है ना, पेमेंट वगैरह के लिए आप इसका यूज करते हो, तो अगर आप इस ऐप का यूज करते हो तो अब आपको इस ऐप के अंदर ही आदित्य बिरला हाउसिंग फाइनेंस का ऑप्शन मिलेगा और आप डायरेक्टली यहां से ही लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं और भारत पे में जो आपका अकाउंट मर्ज होगा उसी अकाउंट में आपका लोन का पैसा आ जाएगा।
भारत पे के ब्रांड एम्बेसडर हैं सलमान खान और फोन पे के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? आमिर खान। आपको ध्यान होगा कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था फोन पे भारत की पहली ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बन चुकी है जिसने इस तरीके का इंश्योरेंस लॉन्च किया है। उन्होंने कौन सा इंश्योरेंस लॉन्च किया है जिसका नाम है पटाखा पॉलिसी इंश्योरेंस। इसको केवल 10 दिन के लिए लॉन्च किया गया है, स्पेशली दिवाली के लिए। ये 25 OCTOBER से स्टार्ट होगा और 5 नवंबर तक इंश्योरेंस कवर देगा। इसमें पच्चीस हजार रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलेगा अगर किसी को भी इंजरी हो जाती है किसी भी तरीके की पटाखे से दिवाली के दौरान। और इसके लिए केवल नौ रुपए की कॉस्ट है। इस नौ रुपए में घर के चार लोग कवर हो जाएंगे। भारत पे की स्थापना साल 2018 में करी गई थी। इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके सीईओ है नलिन नेगी। क्या नाम है? नलिन नेगी। और आदित्य बिरला हाउसिंग फाइनेंस की बात करें तो ये 2009 में स्थापित करी गई थी और इसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली और इसके सीईओ है पंकज गदगिल। विश्व खाद्य दिवस कौन से दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड फूड डे हर साल मनाया जाता है 16 OCTOBER को। और साल 2024 की इस बार की इसकी थीम रही right to foods for a better life and a better future. इस दिवस को इसलिए मनाया जाता है कि लोगों को ये पता रहे कि एक अच्छे फूड की इंपॉर्टेंस क्या होती है। एक अच्छा फूड वही होता है जिसमें कि न्यूट्रिशन फुल हो, ना कि केवल टेस्ट हो। इस दिवस को पहली बार फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा 1979 में मनाया गया था। तब से हर साल यह दिवस 16 OCTOBER को मनाया जाता है। अच्छा, फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है इसकी स्थापना कब करी गई थी? 1945 में और इसका हेडक्वार्टर है इटली की कैपिटल रोम। हाल ही में कौन सा राज्य है जिसको भारत सरकार की तरफ से पांचवें राष्ट्रीय जल पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार दिया गया है? मतलब वाटर मैनेजमेंट के क्षेत्र में बेस्ट स्टेट इसे डिक्लेयर किया गया है। तो नंबर वन अवार्ड मिला है इस बार उड़ीसा को, नंबर वन पे रहा है। दूसरे नंबर पे यहाँ पर उत्तर प्रदेश रहा है और तीसरे नंबर का जो अवार्ड मिला है ये गुजरात और साथ में पुडुचेरी, इन दोनों को ज्वाइंटली दिया गया है। अब देखिए इसका मतलब क्या है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि ये टॉप थ्री या फोर वो यूटी और स्टेट्स हैं जिन्होंने वाटर मैनेजमेंट के लिए सबसे बेहतर कार्य किया है और अपने लोगों तक पानी को बहुत अच्छे तरीके से पहुंचाने का प्रयास किया है। और ये जो पुरस्कार दिया जाता है ये इस साल मतलब पांचवी बार दिया जा रहा है। इससे पहले चार साल से लगातार यह पुरस्कार इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि हर एक स्टेट गवर्नमेंट जो है वो उसके लिए प्रयासरत रहे। आज की डेट में पानी एक सबसे बड़ी समस्या भी है और जल ही जीवन है, ये तो सबको पता ही है। इस अवार्ड के साथ जो पुरस्कार के रूप में दिया जाता है वो धनराशि भी दी जाती है और साथ में एक सिटेशन भी दिया जाता है। बाय द वे, उड़ीसा में इस टाइम पे मुख्यमंत्री कौन है? ये है मोहन चरण मांझी। अभी तीन महीने पहले इनकी सरकार बनी है और नवीन पटनायक की सरकार वहां पर चली गई थी। और यहाँ पे गवर्नर कौन है? रघुवर दास।
भारत सरकार ने फैसला लिया है कि पूरे भारत में कितने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर खोले जाएंगे। तो हाल ही में यह फैसला लिया गया है कि तीन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सेंटर खोले जाएंगे और ये एआई सेंटर्स भारत में रिसर्च, इनोवेशन और इकोनॉमी को प्रमोट करने का काम करेंगे। अब ये तीन एआई सेंटर कहाँ कहाँ पर खोले जाएंगे तो इसको समझिए। पहला आपका आईआईटी कानपुर में खोला जाएगा और दूसरा जो है ये आईआईटी रोपड़ में खोला जाएगा और तीसरा जो है ये एम्स दिल्ली में खोला जाएगा। ठीक है, तीनों को अलग अलग रोल भी दिए गए हैं। जो एम्स दिल्ली वाला है ये आईआईटी दिल्ली के साथ मिलकर हेल्थ के क्षेत्र में इनोवेशन करने का काम करेंगे। जो आईआईटी रोपड़ है इनको एग्रीकल्चर के क्षेत्र में काम करने को दिया गया है कि आप एग्रीकल्चर के क्षेत्र में रिसर्च एंड इनोवेशन करिए। और आईआईटी कानपुर जो है इनको सस्टेनेबल सिटी के लिए टारगेट दिया गया है कि आप एक ऐसा मॉडल बनाइए जिसमें कि एक शहर को एआई की मदद से बेहतर बनाया जा सके। तो ये थ्री इंस्टीट्यूशन आपको ध्यान रखने हैं। इसमें आपसे अलग-अलग तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एग्रीकल्चर एआई सेंटर कहाँ खोला जाएगा, तो आपको पता होना चाहिए आईआईटी रोपड़ में खोला जाएगा। ये कौन सा नेशनल पार्क है भारत का जो कि दूसरा ऐसा नेशनल पार्क बन गया है जो कि तितलियों की सबसे ज्यादा प्रजातियों को रखता है? मतलब इस नेशनल पार्क में दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा तितलियों की प्रजातियां पाई जाती हैं और ये कितनी है? 446 प्रजातियां हैं। तो ये है आसाम का काजीरंगा नेशनल पार्क जिसने सेकंड नंबर पे तितलियों की प्रजातियों को दर्ज कराया है अभी हाल ही में। और इसके लिए पिछले कई साल से एक रिपोर्ट तैयार कर रही हैं डॉक्टर ज्योति गोगोई। इनकी काफी मेहनत लगी है इस रिपोर्ट में, तब जाकर ये चीज डाइवर्सिफाई हो पाई है और डिस्क्लोज हो पाई है कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है ये दूसरे नंबर पे तितलियों का सबसे बड़ा गढ़ है। अभी कुछ टाइम पहले दिल्ली में भारत सरकार के द्वारा सितंबर के महीने में 27 से लेकर 29 सितंबर तक बटरफ्लाई कंजर्वेशन मीट 2024 आयोजित किया गया था, जिसमें पूरे भारत भर से ऐसे लोगों को बुलाया गया था जो कि बटरफ्लाई के एंथुसियास्ट हैं, मतलब जो कि तितलियों से बहुत प्यार करते हैं। तो ऐसे 40 लोगों ने यहाँ पर हिस्सा लिया था और पिचासी तरीके की तितलियों की प्रजाति को प्रदर्शित किया गया था इसमें। और काजीरंगा नेशनल पार्क वैसे स्पेशली अगर बोला जाए तो ये कौन से जानवर के लिए जाना जाता है? तो ये वन हॉर्न राइनो के लिए जाना जाता है, एक सींग वाला गेंडा। अच्छा, एक चीज तो मैंने आपको बताई नहीं, दूसरे नंबर पे सबसे ज्यादा तितली यहाँ पर है। ये कौन सा नेशनल पार्क है जहां पर सबसे ज्यादा तितलियों की प्रजाति है पूरे भारत में? तो इस नेशनल पार्क को क्या बोलते हैं? तो ये नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश का और इसको बोलते हैं नामदफा नेशनल पार्क। यहां पर मैं लिख देता हूं नामदफा नेशनल पार्क, ठीक है।
एक फेस्टिवल है जिसका नाम है मेरा हो चुगबा। क्या नाम है? मेरा हाउ चुगबा। तो ये जो त्योहार है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो हाल ही में यह त्योहार मनाया गया है मणिपुर में, इम्फाल में, ठीक है। हर साल ये त्योहार मणिपुर के अंदर मनाया जाता है और इसका मेन उद्देश्य यह है कि मणिपुर में वैली एरियाज में रहने वाले जो समुदाय हैं, दोनों समुदाय आपस में एकजुट होकर भाईचारे के साथ रहें। और आपको जानकर हैरानी होगी क्योंकि मणिपुर में जो कम्युनिटीज़ रहती हैं, जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, उनके अलग-अलग सारे फेस्टिवल हैं, बट ये इकलौता ऐसा फेस्टिवल है जिसका नाम है मेरा हो चुगबा, जो कि दोनों कम्युनिटी के लोग मनाते हैं। और मणिपुर में इस टाइम पे मुख्यमंत्री हैं बीरेन सिंह। कौन है? बीरेन सिंह। और यहाँ के गवर्नर हैं लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। वैसे अगर पूछा जाए मणिपुर के फोक डांस कौन-कौन से हैं, तो यहाँ के काफ़ी इंटरेस्टिंग है फोक डांस। एक तो है आपका जो कि कई बार पूछा जाता है, इसको बोलते हैं चपचरकुट। क्या बोलते हैं? चपचरकुट। इसके अलावा पुंग चोलम हो गया यहाँ का, और एक है ढोल चोलम, ये भी यहाँ पर डांस परफॉर्म किया जाता है। और एक है यहाँ पर लाई हरोबा। लाई हरोबा तो बहुत बार पूछा गया है। अब मेरा आज का सवाल है आपसे, हीराकुंड बांध जो है ये कौन सी नदी पर स्थित है? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए मुझे। बाकी मैंने आपको बता ही दिया है, RRB NTPC स्पेशल बैच में 45% का फ्लैट ऑफर है, आप इसे ग्रैब कर सकते हैं और एक ही बार में पूरा सिलेबस एनटीपीसी का कवर कर सकते हैं, ताकि एग्जाम से पहले आप क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा कवर कर पाएँ। ध्यान रहे, जो मैंने एनटीपीसी की बुक लॉन्च करी है, उस बुक में पिछले 8 सालों के जितने भी एनटीपीसी के पेपर हैं और रेलवेज के पेपर हैं, वो सब सॉल्यूशन के साथ हैं, लेकिन वो आपको समझ तभी आएंगे जब आप पहले सिलेबस कवर करोगे। अपार्ट फ्रॉम दिस, किसी भी वनडे एग्जाम के लिए आप मेरा GS GK का फाउंडेशन बैच भी रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको लाइव पढ़ना है तो लाइव बैच भी इस टाइम पर चल रहा है सुबह 11 बजे, जिसमें हिस्ट्री खत्म हो चुकी है और पॉलिटी चालू हो चुकी है। तो आज की बात यहीं तक रहेगी। Thank you so much, have a nice day, take care, bye bye. आपका दिन मंगलमय हो।